तो ये ये टेस्ट और ये ये जो है आवाज़ हाँ ये देखिए, बिल्कुल से कितना खस्ता है। ये तभी होता है जब आपका मोयन सही हो। हाय एवरीवन, नमस्कार, सलाम, राम राम आप सभी को। Welcome back to the Indians family in UK vlog. आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, जहाँ भी होंगे सुरक्षित होंगे। बहुत ढेर सारा प्यार आप सभी को। हम लोग भी ठीक हैं यहाँ पे। तो बस सुबह का ये मैं रूटीन आपके साथ शेयर कर रही हूँ और प्रियंका के लिए यहाँ मैं पैक लंच बना रही हूँ। तो आज उसको मैं ये वेजिटेबल ग्रिल रैप देने वाली हूँ। तो गार्लिक एंड हर्ब सॉस है जो कि प्रियंका को और बच्चों को अच्छा लगता है। तो जब भी इंडियन शॉप जाते हैं तो वहीं से ले आते हैं। ये पूरी तरीके से वेजिटेरियन है। और आपको मालूम होगा कि ये मैंने पत्ता गोभी और मटर आलू की सब्ज़ी बनाई थी, तो ज़्यादा बनाया था तो लंच में भी काम आ जाता है और ब्रेकफास्ट में भी बना लेते हैं। तो आज उसी को जो है वेजिटेबल एज ए वेजिटेबल मैं यूज़ करने वाली हूँ फिलिंग के लिए। तो ऑलमोस्ट फिनिश हो गया है, बस लास्ट बचा हुआ है। दो रैप बना कर दूँगी। और आज सिर्फ प्रियंका स्कूल जा रही है, शिवांश नहीं जा रहा है क्योंकि उस शिवांश के बैक में पेन हो रहा है तो मुझे उसे जीपी में दिखाना है, तो इस वजह से उसको नहीं भेजा मैंने। और यहाँ जो है ग्रिल हो गया और देखिए कितने अच्छे से ये ग्रिल हो गया है, पैक्ड हो गया है, कहीं से कोई लीकिंग वगैरह नहीं है। बस इसको बच्चा उठा के और खा ले, चाहे तो बीच से इसको कट कर दें, लेकिन मैंने नहीं किया क्योंकि सब्जी है, इधर उधर लीकेज ना हो इस वजह से। तो ये छोटे उसके वाले जो टिफ़िन में दे रही थी मैं, तो उसमें नहीं आया, तो फिर मैं ये दूसरा टिफ़िन निकाली, उसमें दे दिया। दो यहाँ पे काजू कतली रख दिया है, तो चार रखा है क्योंकि उसको उसकी फ्रेंड को भी देना था। कुकम्बर रख दिया है, फ्रूट्स रख दिए हैं, ऑरेंज और बन एप्पल है, और ये करली चीज़ है वो भी रख दिया है स्नैक टाइम के लिए। तो क्योंकि अब सेकेंडरी में गई है तो इस तरीके से अब वो स्नैक टाइम के लिए चिप्स ले ले जा सकती है। पहले नहीं अलाउ था स्कूल में, आप चिप्स वगैरह नहीं ले सकते थे।
तो प्राइमरी स्कूल में तो अलाउ है, जैसे वो भी लंच टाइम में आप ले ले, ले जा सकते हैं चिप्स वगैरह, क्योंकि वो अनहेल्दी ऑप्शन होता है। तो जब आप मेन लंच करते हैं उस समय आप ले सकते हैं ये पैकेट्स वाले। बाकी आप जैसे ब्रेन ब्रेक होता है, जो जो बीच में लंच के पहले जो ब्रेक होता है उसमें आप सिर्फ हेल्दी ले ही फूड ले जा सकते हैं, जैसे फ्रूट्स हुए, बनाना हुआ, एप्पल हुआ, इस तरह की चीज़ें। इवन आप जूस भी उसमें नहीं ले जा सकते। और अब दे देती हूँ क्योंकि अब वो सेकेंडरी में गई है, दोनों जो है उसके फ्रेंड भी हैं तो फ्रेंड के साथ शेयर करती है, वो उसके साथ शेयर कर लेगी। अदरवाइज़ एक पैकेट में दोनों बच्चों को हाफ़ हाफ़ कभी कभार देती हूँ, डेली बेसिस पे नहीं देती। तो आज दे दिया क्योंकि रैप दिया था, उसके साथ में उसको थोड़ा थोड़ा जो है क्रिस्प भी एक पैकेट रख दिया है, खा लेंगे बच्चे। और ये जो मैं अभी पर्दा विंडो का हटाया ना, तो इसको मत सोचिएगा कि मैंने हाफ वाला पर्दा क्यों लगाया है। एक्चुअली यहाँ पे लॉन्ग कर्टन्स लगे हुए थे, लेकिन रामकृष्ण उसको पकड़ के पूरा खेलते हैं और उसी के अंदर जो है छुपा छुआन और पिकबू और जाने क्या क्या गेम खेलते हैं कि कैसे कैसे उसको पकड़ के घुमा घुमा के खेलते हैं। तो डर लगता है कि कहीं रॉड वगैरह गिरा ना लें सर के ऊपर, टूट भी जाएगा और गिर भी जाएगा इनके ऊपर। तो इस वजह से छोटा पर्दा वहाँ कर दिया कि इनके पकड़ में ना आए, लेकिन अब वहाँ भी पहुँच जाते हैं। अब मैं प्रियंका को छोड़ के स्कूल से आ गई हूँ घर हूँ, क्योंकि छोड़ने की ज़िम्मेदारी इस वीक मेरी है। और ये प्लांटर में सारे अपने आप ही प्लांट सारे निकल आए हैं, जो पिछला वाला हमने शीट्स डाला था। तो लास्ट टाइम लिली अच्छे से हो गई थी, लेकिन इस बार खुद ब खुद ये निकल आई है, हमें कुछ भी नहीं डालना पड़ा इसमें। तो वही मैं आपको दिखा रही थी। अब मैं अपना ब्रेकफास्ट बना रही हूँ और ब्रेकफास्ट में मैं वही मसाला, चना मसाला जो बनाया था ना, चाय के साथ बहुत अच्छा लगता है ये मुझे। और ये बना के मैंने रख दिया था, जब भी थोड़ा बहुत खाना होता है थोड़ा सा निकाला, माइक्रोवेव किया और बस खा लिया चाय के साथ में। तो हेल्दी वर्जन है, अच्छा होता है। तो और फाइबर भी जो है, आयरन और फाइबर दोनों होते हैं इसमें इनफ मात्रा में। तो मेरे लिए ये बेटर है, मुझे डॉक्टर ने भी कहा है खाने को। तो बस यहाँ मेरा चाय भी बन गया है। और जब जब चने वगैरह इस तरीके से खाओ तो फिर चाय पीने की तो आदत होती ही है, उसके साथ मन करता है। और ये थोड़ा सा हल्दीराम वाली जो भुजिया लाए थे वो थोड़ा सा मैंने ऊपर हल्का सा डाल लिया है, क्योंकि मुझे इस तरीके से नमकीन डाल के चना अच्छा लगता है। किस किस को अच्छा लगता है ज़रा बताइएगा। उसके बाद ब्रेकफास्ट करने के बाद बच्चे वहाँ टीवी देख रहे हैं, शोर भी मचा रहे हैं, दोनों अपना खेल भी रहे हैं और बीच-बीच में यहाँ भी आते जा रहे हैं।
फिर मैंने दूध निकाल के पनीर बनाने के लिए चढ़ा दिया है बॉयल होने के लिए और साथ में ये सब फ्रिज में आज deep clean करूँगी। सो deep clean का मतलब है कि पूरी तरीके से इसको निकालूँगी और सबको वॉश करती हूँ। ये मेरा दो तीन महीने पे ये रूटीन होता है, ये हमेशा ही करती हूँ और मैंने लास्ट टाइम भी किया, जब जब किया शायद I think मैंने शेयर ही किया है आपके साथ में। और ऊपर से पूरा ट्रे वगैरह निकाल के सब साफ़ करूँगी। वैसे तो नॉर्मल जो है वीकली क्लीनिंग तो होता ही है, इतना गंदा तो नहीं होगा, लेकिन फिर भी वो मेरी आदत है कि मैं उसको पूरा तरीके से उसको धुलती हूँ, धुल के फिर से सब लगाती हूँ। ग्रोसरी भी मैं ले आई थी जब मैं उधर से स्कूल से लौट रही थी तो मैंने ग्रोसरी ला के रख लिया था, तो बस वही सब सेटअप करना है। और ये देखिए इधर दूध भी बॉयल हो गया है, तो साथ साथ ये भी काम करती जा रही हूँ। तो एक साथ कई काम मेरा निपट जाता है इसी तरीके से, जब मैं इस तरीके से सोच के करती हूँ कि मुझे ये भी करना है और मुझे वो भी करना है, तो दोनों ध्यान देते हुए दोनों काम कर रही हूँ। इधर ये देखिए पनीर मैंने निकाल लिया है, अब इसको छान के और बस इसको सेटअप होने के लिए दबा के किसी वज़नी चीज़ से रख दूँगी। मैंने कई बार आपके साथ शेयर किया है कि पनीर कैसे मैंने, मैं हमेशा बनाती हूँ। और ये जो है दूध है काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में मैंने बनाया है। दो लीटर जो है एक डब्बे में दो लीटर दूध आता है और ये चार लीटर का है, तो चार लीटर का मैंने पूरा बना लिया है, क्योंकि ये Holi आ रही है और वैसे भी कुछ और चीज़ें मुझे पनीर की बनानी थी, तो आपके साथ शेयर भी करूँगी आगे आने वाले वीडियो में। तो यहाँ पे इसीलिए मैंने ज़्यादा पनीर बनाया है। तो बस यहाँ ये देखिए ठंडा पानी डाल के, ठंडा पानी इसलिए भी डाल देते हैं थोड़ा उसमें जो विनेगर का खट्टापन होता है वो निकल जाए और पानी निचोड़ने में भी आसान हो जाता है, क्योंकि इस पॉइंट इस जो है स्टेज पे गर्म बहुत होता है ये। और उसके बाद इसको अच्छे से मैंने जितनी मेरे हाथों में जान होती है मैंने इसको अच्छे से पूरा दबा दबा के पानी निकाल दिया है। और थोड़े देर के लिए इसको इसी जो हमारा टैब है ना इसी पे टांग दूंगी ताकि और पानी अच्छे से गर जाए। और फिर इसको घर में जो भी थोड़ा बहुत जो जैसे चकला होता है, अदरक कूटने वाला जो होता है, उसके साथ आप रख दीजिए दबा के, थोड़े देर में पनीर बन जाता है। और साथ के साथ ये बर्तन जो है वो भी धुल के रख दे रही हूँ। फिर आ जाते हैं फिर से फ्रिज की तरफ और सब कुछ अब मैं निकालूंगी और सबको यहाँ पे सिंक में जो है सब पानी के साथ और सोप के साथ सोक करके रख दूंगी, छोटी छोटी चीज़ें। और बाकी को इसी जो इसका ट्रे होता है ना वेजिटेबल बास्केट, उसमें थोड़ा सा मैं लिक्विड वॉशिंग अप डाल के और इसको भिगो दूँगी। और Fridge की क्लीनिंग के लिए मैं ज़फ्लोरा का लेती हूँ। ये मल्टीपर्पज़ है और ये ग्रीस एंड जर्म्स दोनों में काम करता है। तो और पूरे Fridge की क्लीनिंग में इतनी सी ही गंदगी निकली है, देख लीजिए। गंदगी क्या, ये सारे क्रम्स जो होते हैं वही हैं। और उसके बाद ये देखिए सब कुछ जो है फिर से मैंने धुल दिया है और धुल के वापस से लगा रही हूँ। और इस समय Fridge में इतनी अच्छी स्मेल आती है ना कि पूछिए ना, क्योंकि ज़फ्लोरा वाला स्मेल बहुत अच्छा करता है। तो Fridge में मैं वही यूज़ करती हूँ उसी को। और ये मैट है, जो मैट मैं चकले के नीचे बिछाती हूँ, उसी का मैट आधा मैंने काट के इसमें भी लगा रखा है, वो मैंने यहाँ पे बिछा दिया है, उसको भी साफ़ किया है। और बस हमारा Fridge पूरी तरीके से साफ़ है। बच्चे जैसे कभी-कभी हाथ से छू देते हैं, जूठे मीठे हाथ से, वैसे कोई जूठा इसमें नहीं रखा जाता, लेकिन अब जैसे भोग का बना के चीज़ें रखूँगी, Holi आ रही है तो मेरा भी मन साफ़ रहेगा कि चलो भाई Fridge साफ़ है, त्यौहार का टाइम है। तो मैंने फिर एक बार लगे हाथ इसको साफ़ कर दिया है। दो तीन महीने पे इसी वजह से मैं इसको धुलती रहती हूँ सब चीज़ें निकाल के। और नीचे वाले जो सेक्शन है उसमें सब फ्रोज़न ही सामान होते हैं, उसको एक साथ नहीं धुलती, एक साथ उसका क्लीनिंग नहीं करती, उसका फिर जब नेक्स्ट ड्यू आता है तो उसका आता है। तो जब भी आएगा अभी उसको भी जल्दी ही साफ़ करूँगी, जब भी करूँगी आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन आज पहला इसको करती हूँ, ऊपर के सेक्शन को और नीचे वाले सेक्शन को उसके बाद में। तो ये देखिए Fridge वापस से सारा जो है सेटअप हो गया है। सब्जियां अभी मैंने ऐसे ही पन्नी में ही रखी हैं जो मैं इंडियन मार्केट से लेकर आई थी, उसको मैं बाद में सब ठीक करूँगी। और आज भिंडी बनाने वाली हूँ तो वो तो वैसे भी ख़त्म हो जाएगा। ऊपर में यहाँ पे सारा जो है बच्चों का योगर्ट ड्रिंक रख दिया है। इस बार मैंने शॉपिंग में योगर्ट ड्रिंक ले लिया था क्योंकि अब थोड़ा-थोड़ा समर जो है की तरफ हम बढ़ रहे हैं, तो अब ड्रिंक जो है हम मैं देना शुरू करूँगी। ठंडियों में बंद कर देती हूँ। इधर फ्रूट का बास्केट भी फिल कर दूँगी। और ये गाला एप्पल है, बहुत मीठा होता है और यही मैं लाती हूँ। तो सर्दियों में योगर्ट और बनाना ये बच्चों को नहीं देती। अब जो है धीरे धीरे स्टार्ट करूँगी क्योंकि योगर्ट ले आई हूँ। इस बार बनाना नहीं लाई, लेकिन अभी थोड़ा और समर पड़ेगा तो फिर बनाना स्टार्ट हो जाएगा। अभी फ्रूट में यही सारे फ्रूट्स होते हैं, जैसे आपको दिख रहा होगा ग्रेप्स रखे हैं, इधर पेयर्स है और पेयर्स के लिए जगह ही नहीं बचा तो मैंने ये ग्रेप्स वाले कंटेनर में ही रख दिया है।
और ये दो डेजर्ट बास्केट हैं जिसमें जो है ये वाला तो जो आप देख रहे हैं जिसमें मैं क्रिस्प रख रही हूँ, ये तो ख़रीदा हुआ है। और जो वो वाइट वाला है कुकीज़ वाला, वो ख़रीदा नहीं है, ये बहुत पुराना है। हमारा जब रेस्टोरेंट हुआ करता था तो इसमें बटर आता था इस साइज़ में, तो ये बटर वाला <laughs> बॉक्स था, तो हमने तब से इसको ऐसे एक दो और निकले थे वो तो फेंक दिया, कुछ साइड टूट गया और कुछ ऐसे प्लांट वगैरह रखने के चक्कर में उसमें रखती थी, प्लांट बना के प्लांट उगाने के लिए रखती थी, तो दो तो टूट गया था, ये एक बचा हुआ है तो इसमें मैं एक्स्ट्रा ऐसे इसको यूज़ कर लेती हूँ। जो जब से पैकेट खोला था, बड़ा था बिस्किट का, तो आधा इसमें रखा है और आधा जो है जार में डाल दिया। और उधर आपको दिख रहा होगा पनीर मैंने दबा के रख दिया है। तो इधर वाला जो कॉर्नर वाला ये शेल्फ होता है, ये जो है सब इसमें ब्रेड, कुकीज़, यही बिस्किट्स, नमकीन, यही सब होते हैं रखने वाले जो एक्स्ट्रा होते हैं स्टोरेज में। और ये पास्ता वाला और पोहे यहाँ पे बच्चों के सीरियल्स, हस्बैंड के सीरियल, कुछ एक्स्ट्रा ऑयल, वो सब होते हैं नीचे के सेक्शन में। मैं प्लेट्स रखती हूँ क्योंकि वो मेरे पहुँच में रहता है। ऊपर का सब जो है वो कभी कभार जैसे यूज़ करते हैं, जो ग्लास वाले क्रॉकरीज़ हैं वो ऊपर रखे हुए हैं। तो ये वाला मैंने यूनिट आपको शायद जल्दी उतना ना दिखाया होगा, कभी कभार ही खोल के दिखाया होगा। जो लोग पहले से हैं जुड़े हुए हैं उनको तो पता है कि क्या क्या कहाँ पे रखा है, लेकिन जो लोग नए हैं उन्हीं के लिए कह रही हूँ कि उनको शायद ना मालूम हो। तो जो इसमें बीच वाले में जाना है वो सब मैंने फिल कर दिया है। और ये शुगर दो किलो लाई थी, एक किलो का एक पैकेट आता है। तो शुगर वैसे तो डेली बेसिस पे हम नहीं यूज़ करते हैं, लेकिन अभी गुजिया वगैरह बनाना है, Holi आ रही है ना, तो दो किलो ले लिया था। और ये मैं दिखा रही थी, ये हस्बैंड का प्रोटीन का जो है डब्बा था, खाली हुआ था, तो वो मैंने उसी में रखा है। तो किसी दिन मैं आपको एक कमेंट आया था, मैं अपना जो है किचन पूरा टूर दूं अच्छे से और क्रॉकरीज़ वगैरह दिखाऊं और यूटेंसिल्स दिखाऊं, कभी दिखा दूंगी। ऐसे कुछ भी कुछ ख़ास नहीं है, जो है वो सब मैं यूज़ ही करती हूँ आपके सामने। फिर उसके बाद सब रख रखा के और फिर अब कहा कि चलो यार कुछ बना लेती हूँ, Holi आ रही है, थोड़ा थोड़ा करके बनाती हूँ। तो यहाँ मैं आज मैंने सबसे पहले मठरी ही बना रही हूँ। पहले तो होता था कि चार पांच चीज़ें मैं एक ही दिन में बना लेती थी, लेकिन अब ना तो इतना टाइम ही रहता है और ना इतनी अब शक्ति है कि किचन में जो है दो तीन चार घंटे खड़े रहूँ एक साथ, तो अब नहीं हो पाता है। तो बस एक एक चीज़ें जो भी मुझे बनाना है वो एक एक दिन में बना लूँगी। तो यहाँ मैंने शक्कर मतलब सुहाल जो है जिसको बोलते हैं, कहीं कहीं मठरी बोलते हैं, नमक पारे बोलते हैं, आज वही बना रही हूँ। तीन कप यहाँ पे मैंने मैदा लिया है और इसमें जो है एक कप के हिसाब से मैंने अंदाजे से ही, लेकिन एक कप के हिसाब से होगा, मोयन लिया। मोयन जितना अच्छा होगा, मठरी उतनी अच्छी बनेगी। और यहाँ अजवाइन लिया है और ये मंगरेल है। कलौंजी भी इसको बोलते हैं। हमारे यहाँ अजवाइन और मंगरेल इस तरीके से बोला जाता है। टेस्ट के हिसाब से नमक ले लिया है। और बस इसको जो है, क्योंकि चकला मेरा छोटा है और ये थोड़ा बड़े आकार का बनता है काटने के लिए तो मैंने जो चॉपिंग बोर्ड होता है ना, बस उसी पे जो है इसको फैला लिया है और बस पतला पतला सा आड़ा तिरछा करके काट लेंगे। और सबसे पहला आइटम Holi का यही बनाया है। अभी धीरे धीरे ही बनाऊंगी, एक साथ कुछ नहीं बना पाऊँगी। बच्चों को भी देखना रहता है, रामकृष्ण के साथ भी ध्यान रखना पड़ता है इनका भी। अभी ये थोड़ा सा सो गया था तो मुझे मौका मिल गया और ये सब काम तसल्ली का होता है। खासकर ये सब काम मैं रात में करती थी, दिन में तो बिल्कुल ही नहीं करती थी। शिवांश प्रियंका भी छोटे थे तब भी मैं रात में ही सब करती थी, सब व्यवस्था कर लेती थी दिन में और रात में अपना जैसे गुजिया भरना हुआ रात को बनाया, मैं दादी भर मतलब बैठ जाते थे, पूरी रात बनाते रहते थे, बहुत चीज़ें बनाते थे। और मेरी दादी तो सौंठ की गुजिया बनाती थी, चाशनी की गुजिया, सूखी गुजिया, उसकी क्या बोलते हैं, अरे गुड़ की गुजिया, कई तरह की गुजिया वो तो बनाती थी, हम तो इतना कर भी नहीं पाते हैं। और बस उन्हीं को देखते थे और फिर बाद में धीरे धीरे मैंने जो है कमांड संभाल लिया, फिर सब कुछ मैं बनाने लग गई, देख देख के सीख गई उनसे। और उसके बाद फिर वो बस आराम करती थी, सोती थी, देखती रहती थी रात को कि मैं क्या क्या कर रही हूँ। लेकिन जो है करती सब मैं ही थी। और बाद में सबसे कहती थी, क्योंकि हम लोगों के यहाँ बैना जाता है ना हर जगह, गुजिया वाले बैने भी जाते हैं और दिवाली में भी बैना जाता है। तो जब कोई भी आता था तो सबसे कहती थी ये मेरी प्रीति ने बनाया है, ये मेरी प्रीति ने बनाया है। और रिश्तेदारों में बैना जाता था। तो सबसे पहले मैंने गिट्स से बनाया था रसगुल्ला। तो दादी कहीं कि ये तो मैंने बनाया नहीं था, सबसे पहले इसने आज पहली बार बनाया और बहुत अच्छा बना था। तो यहाँ देखिए बहुत ही सिम आंच पर, एकदम सिम आंच पे, लो टू मीडियम आंच पे मैंने इसको अच्छे से सिकाई कर इसको सेकना है। फ्राई जितना अच्छे से करेंगे लो मी आंच पे, गैस का फ्लेम बिल्कुल रो लो ही रखना है, नहीं तो ये ऐसे अंदर से जो है क्रिस्पी खस्ता नहीं होगा और ये जल्दी से लाल हो जाएगा, जल जाएगा। तो बिल्कुल लो आंच पर मैं इसको एक एक बैच को हमारे यहाँ घान बोलते हैं, किस किस में <laughs> के यहाँ बोलते हैं बताइएगा, घान की बात आपको समझ में आई। तो एक एक घान, मेरी दादी घान बोलती थी, एक एक घान को डालते जाएंगे। मैं अब अंग्रेजी का ज़माना आ गया तो इंग्लिश में सब लोग बैच बोलने लगे, एक बैच में डाल दे रहे हैं, चलो मैं बैच ही बोल देती हूँ। तो ये देखिए बहुत बढ़िया सा ये खस्ता सा हो गया है और ये ठंडा हो गया है। थोड़ा और इसको ठंडा करेंगे तो ये अच्छा हो जाएगा। देखिए ऐसे दबाने से ये पूरा एकदम से ये हाथों से चूरा चूरा सा हो जा रहा है। इसका मतलब आपका जो मठरी है वो बहुत अच्छा बना है। लास्ट टाइम भी मैंने मठरी आपके साथ शेयर किया था, वो दूसरे तरीके से बनाया था, काट काट के बनाया था, उसका शॉर्ट्स भी मैंने शेयर किया था, आप लोगों ने बहुत पसंद किया था। उसके बाद अब खाने की बारी आ जाती है। तो आज पूरा जो है मैंने किचन में ही आपको पूरा दिन जो है बिता दिया है करते करते। फिर ये दोनों उठ गए हैं क्योंकि बच्चों के आने का टाइम हो रहा है। तो खाने में मैंने केवटी की दाल बनाई, यानी पांच तरीके का जो मिक्स दाल होता है वो बनाया है। आप इसको पंचमी दाल बोल लीजिए, नौ रंगा आठ रंगा दाल बोल लीजिए, लेकिन मैं हमारे यहाँ इसको केवटी दाल बोली जाती है। तो इसमें जो है मटर है, चना है, उड़द है और मूंग की दाल है, मसूर की दाल है, हर तरह की इसमें दाल है। सबको भिगो दिया था अच्छे से और बस चढ़ा दिया है। हल्दी डालकर, कुछ और मसाला मसाला नहीं डाला है उसमें, बस हल्दी नमक डाल के उसको चढ़ा दिया है। और इधर भिंडी है तो भिंडी काट लेती हूँ। और जो भिंडी जैसे ये हरी हरी सी भिंडी दिख रही है, बहुत सॉफ्ट भिंडी है। तो भिंडी की कैसे पहचान करते हैं, पीछे का हिस्सा जो उसका टेल होता है उसको तोड़ के देख लेते हैं। तो भिंडी अगर अच्छे से टूट जाए एक बार में, यानी कि आपकी भिंडी सॉफ्ट है, अच्छी है, ताज़ा है, खाने लायक है। कड़ी हो तो नहीं टूटेगी। लेकिन एक बात यहाँ मैं मेंशन कर दे रही हूँ आपको, जब भी भिंडी तोड़िए तो उसमें जो है शॉप वाले के पूरे भिंडी में मत उसको डाल दीजिए, नहीं तो ऐसे तो बहुत से लोग तोड़ तोड़ के भिंडी देखते रहते हैं और शॉप वाले की भिंडी ख़राब हो जाती है। तो जो तोड़िए वो अपने ही बैग में डाल लीजिए। उससे क्या होगा कि जो बाकी लोग अगर भिंडी लेते हैं तो उनको फ्रेश भिंडी दिखती है, नहीं तो सब टूटी टूटी सी भिंडी एकदम <laughs> जो हो जाती है तो फिर लोग कहते रहिए तो ख़राब ख़राब है, टूटी टूटी भिंडी कौन लेगा। तो इसलिए उसका भी नुकसान ना करिए और आपको भी मन में बुरा ना लगे कि हमने उसके हम मुझे तो बुरा लगता है जब कोई ऐसे करता है। तो यहाँ मैंने यूके में भी देखा है, मैंने एक दो बार <laughs> शॉप पे बोला भी लोगों को कि ऐसे मत किया करिए, अगर आपको देखना है तोड़कर आप अपने बैग में डाल लो, उसको आप ही ख़रीद लो, लेकिन मिक्स मत करो सब में।
ओके, ज्ञान की बात हो गई, अब आ जाते हैं रेसिपी की तरफ़। तो यहाँ मैंने सरसों का तेल लिया है और मेथी लिया है। मैं मेथी में ही भिंडी बनाती हूँ हमेशा। और उसके साथ जो है हरी वा, सॉरी, सूखी वाली मिर्च ले लिया है ताकि जो है ऊपर से निकाल देंगे। कोई लाल वाल मिर्च नहीं डाला है क्योंकि बच्चे खाएँगे। मैं मसाला भिंडी भी हमें अच्छा लगता है, लेकिन मेरे बच्चों को, मेरे शिवांश को यही पसंद आता है, तो मैं क्यों मसाला भिंडी बनाऊँ। और हमें नेक्स्ट डे ये तो है नहीं कि अच्छा चलो आज मैंने सूखी बना लिया, कल मसाला वाली बना लेंगे, कल हम ले आते हैं। यहाँ तो बड़े महीनों जो है तीन महीने चार महीने पे कहीं जब मैं इंडियन शॉप जाती हूँ तो ही भिंडी मिल पाती है, लेकिन मिलती बारह महीने हैं। और बढ़िया से इसको मैंने जो है खुले मतलब पहले ढक के पकाया है। जब ये पक गई है तो जब अभी ये थोड़ा सा आपको लसलसा सा जो इसमें जो है चिपचिपा सा है वो दिख रहा होगा, लेकिन जब खोल कर इसको अब भुनेंगे तो ये देखिए अब इसमें से जितना भी चिपचिपापन था वो सब ख़त्म हो गया, बिल्कुल भिंडी ड्राई हो गई है और अच्छे से भुन गई है। तो भिंडी हमारी रेडी हो गई है। तो वही मैं कह रही थी कि मतलब सूखी भिंडी है, ऐसे बनाई है, कोई मसाला वगैरह मैंने इसमें यूज़ नहीं किया। दाल भी इधर हो गया, ये देखिए दाल क्योंकि गाढ़ी बहुत है तो इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल के इसको हम पतली करेंगे, क्योंकि हम लोगों के यहाँ बहुत गाढ़ी दाल नहीं खाई जाती है। तो इतना दाल इनफ है, हम लोग इतनी गाढ़ी ही दाल खाते हैं, ज़्यादा ना पतली खाते हैं ना ज़्यादा गाढ़ी ही खाते हैं। और बस इसको जीरे से और घी से और हींग से तड़का लगाएंगे। थोड़ा सा लहसुन यूज़ किया है तो ऐसे लहसुन बारीक सा कट कर लिया है, थोड़ा जीरा है। और मैं बहुत ज़्यादा जो है तड़के को भूनती या जलाती नहीं हूँ, फिर उसमें दाल में टेस्ट वो ख़राब हो जाता है। और बस गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और जब थोड़ा सा ठंडा हो गया है तब मैंने हींग डाला है, उससे जो है बिल्कुल टेस्ट अच्छा आता है और खुशबू भी अच्छी आती, नहीं तो जल जाता है सारा तड़का वगैरह, तो फिर उतनी अच्छी मतलब अच्छी क्या आएगी, वो जले जले का आएगा पूरा टेस्ट। और उसके बाद यहाँ पे लाल वाली जो मिर्च होती है वो डाल दिया है, यानी रेड चिली पाउडर, उससे कलर अच्छा आता है दाल में या कढ़ी में। और ये देखिए बस दाल में तड़का लगा दिया है, तो दाल हो गया है। चाय चावल मैंने जो है राइस कुकर में बनाया है, तो राइस तो उधर हो रहा है। अब रोटियां बना लेती हूँ। हस्बैंड बच्चों को लेकर उधर से स्कूल से आ, मतलब जॉब से आते हुए बच्चों को लेकर तब आएंगे। फुलके बना लूँगी और बस बच्चे तब तक आ जाएंगे, सब लोग खाना खाएंगे। और आज जो है <laughs> मैंने सोचा कि आपको फुल मैं खाना बनाते समय पूरा दिखा ही देती हूँ। तो राइस केवल इसमें नहीं आपको दिख रहा है क्योंकि वो राइस कुकर में उधर चढ़ा हुआ है, तो मैं सिर्फ रोटी इस पर बना रही हूँ गैस पे।
तो हमारा भोजन पूरी तरीके से बन चुका है, सब कुछ यहाँ पे क्लीन भी हो गया है। ये देखिए जो जो मैंने यूज़ किया था वो सब क्लीन करके रख दिया है। बाहर जो है मौसम बहुत ख़राब है और उधर में जो मटरी बनाया था उसका तेल भी ठंडा हो गया। इधर रोटी है, इधर जो है मिक्स सैलेड है और सब्जी है, दाल है और अभी सब ऐसे ही चूल्हे पे ही रखा हुआ है। आ, क्योंकि थोड़ा देर गर्म रहता है। घर में अभी कोई है नहीं ना, रामकृष्ण को खाना मैं देने जा रही हूँ अलग से प्लेट में निकाल के। अब हस्बैंड आ चुके हैं, अब मैं आपको प्लेटिंग करके दिखा देती हूँ। तो बस यही थी आज की हमारी थाली। सोचा बहुत दिनों से मैंने कोई प्लेटिंग करके आपको नहीं दिखाई है। तो यहाँ पे दाल है, चावल है, मिक्स सैलेड है, भिंडी की सब्जी है और रोटी है। तो चलिए फिर इस ब्लॉग का करती हूँ मैं एंड। आशा करती हूँ आपको पसंद आएगा आज का ब्लॉग। जो कुछ भी पसंद आया हो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना बहुत ध्यान रखिए। बहुत ढेर सारा प्यार आप सभी को। Bye bye.